दोस्तों, यही है वो जूस जिसके सेवन से न केवल आप bukhar, sardi khanshi, हाथ पैर में जलन और टाइफाइड जैसे रोगों से बच सकते हैं, बल्कि इसके साथ ही आपकी इम्यूनिटी भी कई गुना बढ़ जाएगी। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे तैयार किया जाएगा। दोस्तों, इसको तैयार करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे पपीते के पत्तों का। ये आप देख रहे हैं किस प्रकार से पेड़ से हमने इस पत्ते को तोड़ा है। हमें बिल्कुल ताज़ी पत्तियों को लेना है। ताज़ी पत्तियां जो है वो हरी कलर की होती हैं और जब इसकी पत्तियां बासी हो जाती हैं या सूख जाती हैं तो वो पीले कलर की हो जाती हैं, तो वो हमारे काम की नहीं है। तो हमें हरी पत्तियों को लेना है जो कि ताज़ी होती हैं। अब हम इसको पीस कर इसका जूस निकालेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पानी में इसको अच्छे तरीके से धो लें और इसके बाद फिर आप ये देख रहे हैं, ये सिलबट्टा बोलते हैं इसको। अक्सर गांव घरों में ये मिल जाता है और आजकल तो शहरों में भी काफ़ी सारे लोग इसको रखते हैं। इसका इस्तेमाल मसाला पीसने के लिए जनरली होता है। आप देख सकते हैं किस प्रकार से इसमें चारों बगल ग्रीन ग्रीन पहले से भी लगा हुआ है, पहले भी इस पर इस पत्ते का रस निकाला गया है। तो इसको अच्छे तरीके से धो लेंगे। आजकल साफ़ सफाई स्वच्छता बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले आप इसको अच्छे तरीके से सिलबट्टे को धो लें और फिर इसमें से हमें डंठल को तोड़कर फेंक देना है। वो डंठल हमारे किसी काम का नहीं है। और फिर इस प्रकार से पत्ते को निकालने के बाद हम क्या करेंगे, पानी अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे और पत्ते को इसके जो सिलबट्टे का जो ये इसको मूसल या हथौड़ी कुछ भी बोल सकते हैं आप, उसकी मदद से इस प्रकार से कूट लेना है। कूटने के बाद ये थोड़े छोटे छोटे टुकड़े हो जाएंगे, तो आपको इसको पीसने में आसानी हो जाएगी। तो इस प्रकार से हम इसको कूट लेंगे। इस जूस का इस्तेमाल लोग गांव में रेगुलर करते हैं। तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं कि इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे और उसके बाद इसको पीसना आसान हो जाएगा। तो बस इसको पीसने में थोड़ी सी मेहनत है, मगर इसको बहुत ही आसान तरीका है पीसने का। आप इस तरह से, जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं, आसानी के साथ आप इसको इस प्रकार से पीस सकते हैं। दोस्तों, यदि आपके पास सिलबट्टा नहीं है तो आप मिक्सी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जिस प्रकार से हमें जूस निकालना है उसके लिए ये सिलबट्टे पे इसको पीसना आवश्यक है। अब चलिए हम लोग जानते हैं कि गांव के लोग इसको किस प्रकार से यूज करते हैं, उनसे बातें करते हैं।
हाथ में जलन हो, तरवा में लहर हो, शरीर में लहर हो, सब चीज़ को ये ख़त्म करता है। प्लस bukhar उखार जो भी है, शरीर में इम्यूनिटी भी लाता है।
तो इसको क्या डेली यूज यूज करना पड़ता है?
ना, डेली नहीं।
तब
तीन दिन तक पीजिए।
तीन दिन क्या, सुबह शाम?
सुबह खाली।
खाली सुबह, खाली पेट।
कोई चोरी नहीं है।
तो बुखार में काम करता है?
हम्म टाइफाइड बुखार सब में टाइफाइड बुखार हो जाती हो।
sardi, khanshi, जुकाम,
मैंने कि इम्यूनिटी रहता है शरीर में ये।
शरीर में इम्यूनिटी बढ़ाता है।
हम्म हम्म।
तो आप रोज़ इसको इस्तेमाल करते हैं, तो इससे फ़ायदा हुआ आपको?
जी हाँ। मैं उठ उठ के बैठ नहीं पा रहा था।
क्या फ़ायदा? अच्छा।
मैंने दिया तो मुझे बहुत इम्यूनिटी आया शरीर में एकदम।
अच्छा।
हाथ पैर जो लहरता था वो सब खत्म हो गया।
अच्छा, चलिए सही है। तो आपको कुछ लक्षण था क्या कुछ ऐसा?
ना सब कोई लक्षण नहीं था।
अच्छा।
मुझे कमज़ोरी बहुत आ गया था।
अच्छा, कमजोरी बहुत था, वीकनेस था, हाथ पैर मतलब उठा नहीं पाते थे।
हम्म हम्म
इसके सेवन के बाद आपको सही लगने लगा।
हम्म।
चलिए ठीक है। अब इसके बाद इसमें और क्या करना पड़ेगा?
कुछ नहीं।
अच्छा, इसका रस कैसे निकलेगा ये?
अभी इसको पीस रहे हैं।
हम्म।
पत्ते को मैं पीस करके एक सूती कपड़ा लेंगे, उसमें देंगे, उसके बाद इसको डालेंगे।
हम्म। ठीक। अच्छा ठीक है, फिलहाल पीसिए आप, उसके बाद फिर इसको निकालेंगे। तो दोस्तों ये देखिए पीस करके तैयार हो गया। इसके बाद हम एक सूती कपड़ा लेंगे और ये जो पीस करके हमने पत्ते का पूरा निकाला है उसको हम इस तरह से लपेट लेंगे सूती कपड़े में, और फिर एक ग्लास लेंगे और इसको जैसे ही हम दबाएंगे तो इसमें से रस निकलना चालू हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि एक बड़ा सा पत्ता था और उसमें से हमने इस रस को निकाला है। पहले हमने इसको पीस लिया और उसके बाद इस रस को निकाला है। आप देख सकते हैं कि कितना कम मात्रा में इसका रस निकलता है, लेकिन इतना मात्रा भी काफ़ी होता है आपके इस्तेमाल करने के लिए। अब दोस्तों ये रस तो हमारा निकल गया, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब इस रस को इस्तेमाल करने का जो तरीका है वो बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको क्या करना है कि आप सुबह चाहें तो खाली पेट या फिर खा मतलब कुछ खाने के बाद भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप एक व्यक्ति इसको पूरा पी सकता है या फिर आप इसका जो टेस्ट होता है थोड़ा कसैला होता है, तो आप एक दिन में एक चम्मच पिए और तीन दिन तक इसका सेवन करें। तीन दिन तक एक एक चम्मच इस प्रकार से निकाल लें और तीन दिन तक इसका सेवन करें। तो इसके बाद न केवल आपको बुखार, sardi, जुकाम और हाथ पैर में जलन जो होती है उससे राहत मिलेगी, और जैसा कि पहले भी बताया कि टाइफाइड वगैरह में भी राहत मिलेगी। इसके साथ ही आपकी इम्यूनिटी भी बहुत बढ़ेगी। पहली बार सेवन करने के बाद ही आपको इसका असर दिखना चालू हो जाएगा। दोस्तों इसका जो टेस्ट होता है वो थोड़ा कसैला होता है, हो सकता है सबको उसका टेस्ट पसंद ना आए। तो यदि आपको इसका टेस्ट ज़्यादा कसैला लग रहा हो तो उसके इसके इस्तेमाल के बाद आप थोड़ा सा शहद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों यह थी आज की जानकारी। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।